सबसे पुराना है सनातन धर्म। हमारे साथ समझे इतिहास का सनातन को लेकर पूरा मर्म। जब नहीं था दुनिया को भाषा और लिखने का ज्ञान, उस समय भी हिंदुत्व की एक मूर्ति मचा रही थी पूरे विश्व में धमाल। हमारे साथ समझिए इससे जुड़ा पूरा मामला। एक हिंदुत्व की मूर्ति कैसे बनी है बड़े बड़े इतिहासकारों के लिए चुनौती। पांच हजार साल पुरानी गाथा को कर रही है फेल। हमारे साथ समझिए इतिहास का पूरा खेल। हिंदू धर्म कितना पुराना है, इस बात को लेकर लोगों के बीच में अक्सर बहस हुआ करती है, लेकिन इतना पक्का है कि हिंदू धर्म पांच हजार या दस हजार साल पुराना नहीं, बल्कि इससे कई सालों पुराना है। ऐसा हम हवा में नहीं कह रहे हैं, बल्कि सबूत सहित बताने जा रहे हैं, जिसे देखकर और सुनकर आप भी कहेंगे हिंदुत्व धर्म सैकड़ों या हजारों वर्ष नहीं बल्कि लाखों वर्ष से भी ज्यादा पुराना है। आप पहले एक मूर्ति देखिए, उसके बाद हम आपको इस मूर्ति के पीछे का पूरा गणित बताएंगे, जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे और कहेंगे हिंदू धर्म सबसे पुराना सनातन धर्म है। अभी जो आपने मूर्ति देखी वो हजारों नहीं, दो हजार साल नहीं, बल्कि अट्ठाईस हजार साल से भी ज्यादा पुरानी है। ये बात हम यूं ही नहीं कह रहे हैं, बल्कि वर्षों पहले जब इस मूर्ति का रासायनिक परीक्षण किया गया था तो पता चला कि ये मूर्ति अट्ठाईस हजार साल से भी ज्यादा पुरानी है। अब ये मूर्ति तीस हजार साल पुरानी हो गई है, क्योंकि इस मूर्ति का रासायनिक परीक्षण लगभग दो साल पहले हुआ था। आज हम आपको इस मूर्ति के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि ये मूर्ति किसको मिली और कब मिली और ये मूर्ति वैज्ञानिकों के पास कैसे पहुंची। इन सभी प्रश्नों के हम आपको एक एक करके क्रमवार उत्तर देंगे। दरअसल इसको लेकर मिली जानकारी के मुताबिक ये बात सन उन्नीस सौ उनसठ की है, जब चीन ने तिब्बत पर आक्रमण किया था। उस समय वहां कई बौद्ध भिक्षुओं को पकड़कर जेल में डाला गया, लेकिन इसी बीच वहां के एक बौद्ध हाम्पा साधु ने, जो कि हाम्पा रक्षक साधु होते हैं, उन्होंने कुछ गुप्तचरों के सहयोग से एक छोटी सी भगवान विष्णु जी की मूर्ति को अमेरिका के एक गुप्तचर संस्था में भिजवा दिया था। ये मूर्ति पांच दशमलव तीन सेंटीमीटर लंबी और चार दशमलव सात सेंटीमीटर चौड़ी है। इस मूर्ति का ऐतिहासिक नाम कल्प विग्रह है, या फिर ये भी कह सकते हैं कि इसका नामकरण कल्प विग्रह नाम से किया गया है। सीआईए ने जब इस मूर्ति को कार्बन डेटिंग हेतु कैलिफोर्निया विकिरण प्रयोगशाला में भेजा, तब वहां पर इन्हें जो पता चला उसे जानकर हर कोई हैरान व चकित रह गया। ऐसा इसलिए क्योंकि इसकी जानकारी मिली कि इस मूर्ति की आयु अट्ठाईस हजार चार सौ पचास वर्ष पुरानी है। ये बात हैरान करने वाली इसलिए भी है क्योंकि उस समय न ही लोगों के पास में किसी भाषा का ज्ञान था और न ही धातु का, इसलिए ये प्रश्न उठने लगे कि आखिरकार ये कैसे संभव है कि किसी ने कांसे की श्री मूर्ति बनाई होगी। इस मूर्ति के भीतर कुछ धातुओं को ऐसे सटीक मात्रा में मिलाया गया है जिसके कारण ये यदि आप ताम्र जल पात्र में कुछ देर तक इसे रख दें तो जल भी अवशोषित हो जाता है। फिलहाल भगवान विष्णु की ये मूर्ति बड़े-बड़े इतिहासकारों के लिए पहेली बनी हुई है कि आखिरकार जिस समय लोगों को भाषा और धातु का ज्ञान नहीं था, उस समय आखिरकार ये मूर्ति कैसे बनाई गई और इसकी लंबाई चौड़ाई कैसे नापी गई। ये प्रश्न इतिहासकारों और वैज्ञानिकों के लिए पहेली बने हैं। लेकिन इतनी बात पक्की है कि हिंदुत्व धर्म का गुणगान तब भी था जब विश्व के तमाम धर्म का जन्म भी नहीं हुआ था। फिलहाल आप हिंदू धर्म की इतनी पुरानी मूर्ति को लेकर क्या कहना चाहते हैं, ये बात आप हमारे साथ लिखकर साझा कर सकते हैं। फिलहाल ऐसा नहीं है कि ये मूर्ति एकमात्र सनातन की पुरानी गाथा को कहती हो, बल्कि विश्व में कई और भी मूर्तियां हैं जो ये साबित करती हैं कि हिंदुत्व धर्म में सबसे पुराना धर्म है। Bureau report, PDN news.